ये इत का मुबारक परवह और हम इस समय पहुँचे हुए है रेती चोग पर और आप देख सकते हैं कि ये मदिना मश्चिद में अभी नमाज कुछ देर में होने वाली है। नमाज के दौरान सुरच्छा के भी चाक्चोबंद इंतजाम किये गए हैं और यहां पर आप देख सकते हैं कि जो पूलिस कर्मी है वो यहां पर दिखाई दे रहे हैं और यह आप यहां पर तस्वीरें देखिए यह अरविंद राय जी हैं यहां पर कोतवाली के सब्रभारी हैं और यह देखिए यहां पर सुरच्छा मदीना मस्जित में यहां पर मदीना मस्जित के पास सुरच्छा आपको चाक्षोबंद दिखाई दे रही है गोड़सवार भी हैं और इसके साथ ही स्पेशल फोर्सेज यहां आप देख सकते हैं जो यहां पर कमान समाले हुए है सुरच्छा वेवस्था की कमान समान ले हुए और शांती पूरी तरह से दिखाई दे रही है मुख्यमंत्री योगी अदितनात का शहर होने के नाते यहां पर सुरच्छा के काफी पुक्ता इंतजाम है राजियू कुमार एडिशनल सिटी मैं स्टेट हमाई साथ हैं उनसे जा लगी हुई है मैं भी लगातार कई मस्जिदों पर होके आ रहा हूं हर मस्जिद पर एक एक स्टेटिक में स्टेट भी लगे हुए हैं जो कि उनको कोई भी दिक्कत हो रही उसका समधान कर रहे हैं और पुलिस का अस्थानी पुलिस लगी हुई है प्लस जो बाहर की पुलि नमाजी भी आ रहे हैं ओसा कुष सरे नमाज करेंगे उन्हों वी कहा गया कि नमाज पढ़ते हैं साजविनिक रास्ता नहीं करेंगी मंजीद के अंदर नमाज पढ़ेंगे नमाज पढ़ने क दीधर डैसमा काम के अपना है अपना बॉक canyon काम उस्कोर सब लोग हर सुलाज के साथ नमाज अदा करने आ रहे हैं लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे इस मुबारक पर पर की लोग किस तरह से ईद को मनाएं सामानते हर पर में जो ब्योटताएं होती हैं कि लोग सवहर्द बनाए रखें भाईचारा बनाए रखें अमनचैन से आधारा है यहां पर तो यहां पर किस तरह से नमाजी आ रहे हैं और नमाजद अधाक हम लोग जीस मदीना मस्जित खड़े हुए हैं यहां लग एक हजार 700-10000 लोग संभावित हैं इसकी बड़ी मस्जीद है बड़े इलाके हैं आसपास कई मस्जीदे हैं इससे शुरक् का डिप्लाइमेंट और बिटर किया गया है और जो इस्पेशल फोर्से फोर्सेज हैं उनको भी यहां सुरच्छा में लगाए गया है चुकि अलग-अलग मस्जिदों में अलग-अलग समय पर ईद के मुबारक मौके पर नमाज अदा की जा रही है और इसकी शांती कारियों के साथ पुलिस के अला अदिकारी भी जूटे हुए निरस्ट वास्तों वेपी लाइव गुरफपूर।